नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ CA Tejas Andharia भावनगर गुजरात से, और आज हम बात करने वाले हैं सेक्शन 194Q versus section 206C sub section 1H, यानी कि टीडीएस और टीसीएस के जो दो नए सेक्शंस हैं, जो टीसीएस पहले से लागू हो गया है, टीडीएस अब लागू होने जा रहा है पहली जुलाई 2021 से। तो काफ़ी कंफ्यूजन है लोगों के मन में इसके बारे में कि ये दोनों की किस तरह से हमें इम्प्लीमेंटेशन करनी है रियल बिजनेस में। तो चलिए शुरू करते हैं, एक के बाद एक पॉइंट हम देखते हैं ऑन स्क्रीन ही। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए मित्रों, आपके सामने एक के बाद एक पॉइंट मैं डिस्कस कर रहा हूं। कुछ पॉइंट्स देख के आपको लगेगा शायद सात आठ पहले जो पॉइंट है वो देख के कि ये तो काफ़ी बेसिक डिटेल्स है जो आप जानते हैं, लेकिन वो सिर्फ रिवीजन के लिए है। लेकिन उसके बाद जो पॉइंट शुरू हो गए उसमें से एक्सपर्ट्स को भी कुछ जानने को मिल सकता है। ऐसे पॉइंट्स मैंने इसमें ऑलरेडी कवर कर लिए हैं बाद में। तो पहले थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं कि जो एप्लीकेबिलिटी है 194Q की, वो शुरू हो रही है एक सात दो हज़ार इक्कीस से, और टीसीएस ऑलरेडी अप्लाई हो ही चुका है एक दस दो हज़ार बीस से। और इसमें कौन लायबल है? टीडीएस करना है परचेजर को, टीसीएस करना है सेलर को। दोनों का प्रीसीडिंग ईयर में टर्नओवर कितना होना चाहिए? दस दस करोड़ का। दोनों सेक्शंस में ये सिमिलरिटी है। और पेएबल इन रिलेशन टू, किसके बारे में ये पे करना है? तो जो टीडीएस है वो सीधी बात है परचेज में से काटना है, तो goods purchased from resident, resident होना चाहिए। और टीसीएस जो है वो कलेक्ट करना है goods sale, other than exports and some other factors. तो अदर फैक्टर्स वगैरह के लिए पूरा एक अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा, उतना लंबा है। अदरवाइज सिर्फ इतना याद रख सकते हैं कि जो गुड्स का सेल होगा जो कोई स्पेसिफिक सेक्शन में कवर नहीं होगा टीसीएस के, तो उस पर ये 206C 1H लगेगा और एक्सपोर्ट सेल वो नहीं होना चाहिए। बाद में पांचवा पॉइंट देखते हैं, पेएबल ऑन और कलेक्टेबल ऑन। तो किस अमाउंट पे ये लगेगा, कौन सी अमाउंट पे, कितनी लिमिट के बाद। तो दोनों में लिमिट सेम है, 50 लाख के बाद की जो ऊपर की अमाउंट होगी उसके ऊपर। लेकिन टीडीएस जो है वो purchase amount in excess of 50 lakhs है और टीसीएस जो है वो रिसिप्ट के बेस पे लगता है। तो receipt of amount in excess of 50 lakhs देखना है, वहां पे सेल नहीं देखना है, अमाउंट कितनी मिल रही है रिसिप्ट देखनी है वहां पे। और next point, current year purchase और सेल जो है वो कितना होना चाहिए तभी अप्लाई होगा। पिछले साल का तो हमने देखा 10 करोड़ है तीसरे पॉइंट में, लेकिन अभी इस साल का, जिस साल में ये टीडीएस टीसीएस की बात चल रही है उसमें भी 50 लाख से ज्यादा का टर्नओवर होना चाहिए। Next point, when to deduct और कलेक्ट।
तो कब काटना है ये टैक्स, कब कलेक्ट करना है? तो टीडीएस के बारे में इसकी प्रोविजन इस तरह से है कि earlier of payment of credit, मतलब आप सामने वाले को पेमेंट अगर एडवांस में कर रहे हो तो उसमें पहले ही काट लेना पड़ेगा, अदरवाइज उसका बिल आप जब क्रेडिट कर रहे हो बुक में तब काटना है। और जो टीसीएस है वो टोटली रिसिप्ट बेस पे है, तो जब अमाउंट मिलेगी उस टाइम उसको टीसीएस कलेक्ट करना है आपको। और in case of applicability of both what to do, अगर टीडीएस भी अप्लाई हो रहा है एक ट्रांजैक्शन में और टीसीएस, मतलब ये दोनों सेक्शंस अप्लाई हो रहे हैं तो टीडीएस कटेगा नहीं कि टीसीएस। और क्यों ऐसा है देखिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट मैं अभी डिस्कस कर रहा हूं जिसमें काफी सवाल मेरे पास आए थे, तो इसलिए मैंने यहां से अभी थोड़े कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन शुरू कर दिए हैं जिनके मैं जवाब यहां पे प्रस्तुत कर रहा हूं। तो टीसीएस वाले सेक्शन में कहा है कि TCS is not applicable if the buyer is liable for TDS on the goods purchased by him from the seller and has deducted such amount. मतलब टीसीएस तब नहीं लगेगा जब 194Q का टीडीएस वहां पे लग रहा होगा और जो बायर है, जो परचेजर है, उसने वो टीडीएस काटा होगा तभी नहीं लगेगा टीसीएस। तो भाई उसको मान लीजिए एक ट्रांजैक्शन में दोनों चीज लग रही है, हम सेलर है, हम मान लेंगे कि सामने वाला बायर जो है वो टीडीएस के लिए इसमें जिम्मेदार है और वो काट ही लेगा, तो ऐसा नहीं चलेगा। अगर उसने टीडीएस नहीं काटा तो वो तो फंसेगा ही, लेकिन हम भी फंस जाएंगे क्योंकि टीसीएस हमको उससे कलेक्ट करना था और हम अपनी जिम्मेदारी में चूक कर गए हैं। इसलिए तो इसके लिए क्या किया जा सकता है, तो इसके लिए एक रास्ता ऐसा निकाला जा सकता है कि अगर ऐसी दोनों चीज आमने सामने हो रही है तो ऐसे केस में डिक्लेरेशन ले ले आप, मतलब जो सामने वाला व्यक्ति है, जो बायर है, उससे आप एक डिक्लेरेशन ले ले कि वो बायर है वो इसमें 194 क्यू में पड़ रहा है और वो टीडीएस कर लेगा और पे कर देगा गवर्नमेंट को, और हम जो है वो टीसीएस इसलिए नहीं करेंगे। अभी ऐसा उसके पास से एक डिक्लेरेशन लेना पड़ेगा। और इन फ्यूचर ऐसा भी हो सकता है कि टीसीएस के रिटर्न फाइल करने की जो यूटिलिटी होगी, जो हम सेकंड क्वार्टर का जब पहली बार रिटर्न फाइल करेंगे, ये टीसीएस अप्लाई और टीडीएस दोनों की साइमल्टेनियस एप्लीकेशन के बाद वाला जो पहला रिटर्न आएगा सेकंड क्वार्टर का, उसमें ऐसा एक टैग भी लगाया जा सकता है सरकार के द्वारा कि टीसीएस जब आपने क्यों नहीं काटा, क्योंकि सामने वाले ने टीडीएस काटने को वो जिम्मेदार था और उसने काटा है, ऐसा कुछ टैग भी लगाया जा सकता है। और जिस तरह से 15 जी की ऑनलाइन यूटिलिटी होती है, उसी तरह से शायद ऐसी कोई डिक्लेरेशन वगैरह की मिला है या नहीं मिला है उसका रिपोर्टिंग करने के भी शायद एक यूटिलिटी गवर्नमेंट इश्यू कर भी सकती है। अभी रेट कितना रहेगा, तो दोनों में सेम रेट है 0.1%, और अगर पान या आधार आपने नहीं दिया है तो वो रेट हो जाएगा टीडीएस के मामले में 5% और टीसीएस के मामले में वो कम है, वो 1% ही रहेगा अगर पान या आधार नहीं दिया तो।
दूसरी बात कि इसमें अगर लोअर डिडक्शन, नील डिडक्शन ऐसा कुछ हो सकता है ये टीडीएस या टीसीएस के बारे में, तो इन जो स्पेसिफिक टीडीएस टीसीएस की मैं बात कर रहा हूं, इन दोनों में से एक में भी ऐसी प्रोविजन नहीं है कि आप असेसिंग ऑफिसर के पास से लोअर या नील डिडक्शन का कोई सर्टिफिकेट ले सके, ऐसी प्रोविजन इन दोनों में नहीं है। दूसरी बात कि अगर हमने कोई पैसा देके कोई चीज खरीदी या बेची नहीं है, लेकिन कंसीडरेशन जो है वो काइंड में है, मतलब चीज के बदले चीज ली है, परचेज की है, सेल की है, तो उसमें क्या होगा? तो टीडीएस वाला जो पॉइंट है उसमें आएगा यस, क्योंकि वहां पे कहा है एनी अदर मोड, मतलब कोई भी मोड से पेमेंट हो सकता है। हो सकता है आप काइंड से भी पेमेंट करें, काइंड मतलब कोई चीज के बदले चीज भी दे उसको, तो वहां पे टीडीएस के लिए आप जिम्मेदार होंगे ही। लेकिन टीसीएस जो लग रहा है वो receipt of amount, receipt of sale consideration in amount पे लग रहा है, इसलिए वहां पे इन काइंड होगा तो नहीं आएगा। टीसीएस तभी आएगा जब आपको रिसिप्ट ऑफ अमाउंट हो रहा हो। उसके बाद बात करते हैं एसएससी इन डिफॉल्ट की। एसएससी इन डिफॉल्ट कब होगा कि जब टीडीएस या टीसीएस ये दोनों में से कोई भी चीज किसी को लग रही होगी और कोई इसको डिडक्ट या कलेक्ट करने में डिफॉल्ट कर देता है, तब वो एसएससी इन डिफॉल्ट कहलाया जाएगा। तो इनकम टैक्स में टीडीएस टीसीएस का सेक्शंस में ऐसी प्रोविजंस हैं कि अगर सामने वाला जिसका हमने टीडीएस या टीसीएस नहीं किया है, वो, वो व्यक्ति अगर अपना रिटर्न भर देता है, उसका जो टैक्स बनता है वो भर देता है और सीए के पास से सर्टिफिकेट लाके इश्यू करता है कि ये सभी चीजें सही हो गई है और गवर्नमेंट को कोई टैक्स का लॉस नहीं हुआ है, तो ऐसे जो प्रिस्क्राइब्ड सर्टिफिकेट्स है फॉर्म 26 ए या फॉर्म 27 बी ए, उनके इश्यू करने से मतलब एसएससी इन डिफॉल्ट के स्टेटस में से सेव किया जा सकता है डिडक्टर या कलेक्टर को। तो 194 क्यू वाले केस में आंसर आएगा हाँ, कि हाँ वहां पे ऐसा हो सकता है। लेकिन टीसीएस जो है 206C में जो स्पेसिफिक 1H सबसेक्शन है उसमें एसएससी इन डिफॉल्ट को आप वहां से सेव नहीं कर सकते हैं, ऐसा प्रोविजन वहां पे दिया ही नहीं गया है। उसके बाद पॉइंट नंबर 14 में देखते हैं कि अगर इसमें 206 ए बी या तो 206 डबल सी ए भी अप्लाई हो गया तो क्योंकि ये दोनों सेक्शंस भी पहली जुलाई 2021 से अप्लाई हो रहे हैं, तो उसमें क्या होगा कि स्पेसिफाइड पर्सन आएगा तो दुगना टैक्स भी काटना पड़ सकता है, दुगना टैक्स कलेक्ट भी करना पड़ सकता है। तो इसमें किस तरह से प्रोविजन रहेगी तो ये यहाँ पे डिस्कस करनी काफी लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका अलग से लिंक दे रहा हूँ। दूसरी बात कि वो जो दोनों सेक्शन मैंने आपको पॉइंट नंबर 14 में कहे हैं, वो दोनों सेक्शंस में स्पेसिफाइड पर्सन कौन है ये कैसे हम तय कर सकते हैं, तो गवर्नमेंट ने एक मैकेनिज्म कंप्लायंस पोर्टल पे इसके लिए खड़ा किया है और वो जो कंप्लायंस पोर्टल पे मैकेनिज्म है उसको कैसे यूज करना है उसके बारे में भी मैंने एक लाइव डेमो के साथ वीडियो बनाया हुआ है, जिसके लिंक भी मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं।
बात का सवाल है कि व्हाट इज गुड्स, क्योंकि ये गुड्स के मामले में ही ये टीडीएस और टीसीएस लगेगा, सर्विसेज के मामले में नहीं लगेगा। तो गुड्स क्या है वो इनकम टैक्स एक्ट 1961 में कहीं पे भी डिफाइन नहीं किया गया है। तो हमें करना क्या पड़ेगा कि सीजीएसटी या तो कोई भी जीएसटी, एस जीएसटी एक्ट या कोई भी में से जीएसटी एक्ट में से आपको डेफिनेशन निकालनी पड़ेगी, या तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट में से डेफिनेशन निकालनी पड़ेगी। दोनों आपको पढ़नी पड़ेगी क्योंकि उसमें भी थोड़ा अंतर है दोनों डेफिनेशंस में। और ये जो है वो गुड्स कैपिटल अकाउंट का भी हो सकता है और रेवेन्यू अकाउंट का भी हो सकता है। फॉर एग्जांपल 194 क्यू टीडीएस के पर्पज से अगर मैं बात करूं तो मैं कोई फिक्स एसेट भी परचेस कर रहा हूं और अगर मैं बाकी की कंडीशंस पूरी कर रहा हूं 194 क्यू की, तो मुझे उस फिक्स एसेट की परचेस पे भी, मतलब कैपिटल अकाउंट वाले ट्रांजैक्शन पे भी टीडीएस करना पड़ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एडवांस अमाउंट पे ये लगेगा या नहीं लगेगा। तो दोनों में ये प्रोविजन है कि एडवांस पे भी ये टीडीएस और ये टीसीएस दोनों अप्लाई होंगे। और काफी लोग आजकल जो सवाल पूछ रहे हैं वो सवाल ये है कि ये जो टीडीएस और टीसीएस है वो इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी अमाउंट पे काटना है या एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी अमाउंट पे काटना है। तो उसके बारे में टीसीएस में आपको मैं पहले बात कर लेता हूं कि टीसीएस के बारे में तो सर्कुलर नंबर 17 ऑलरेडी इश्यू कर दिया है सीबीडीटी ने ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर 2020 को, जिसमें उन्होंने कहा है कि टीसीएस जो है वो रिसिप्ट ऑफ अमाउंट पे है और वो रिसिप्ट जो होती है वो जीएसटी के साथ ही होती है, तो जीएसटी के साथ वाली अमाउंट पे मतलब इंक्लूसिव अमाउंट पे ही टीसीएस करे। तो अगर वही सर्कुलर को बेस बना के वही सेम लाइन ऑफ लॉजिक पे जाके अगर हम सोचे तो टीडीएस में भी ये आंसर आ सकता है, क्योंकि टीडीएस वाला जो ये 194 क्यू सेक्शन है और जो टीसीएस वाला 206C 1H है, उनकी दोनों की ओपनिंग पैरा आप देखेंगे, पहले जो सब सेक्शन 1 है दोनों में वो आप अगर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि सेम लाइन पे ही ड्राफ्ट किए गए हैं। तो वहां पे टीडीएस वाली मैटर में भी इंक्लूसिव हो सकता है, ऐसा एक वहां पे निष्कर्ष निकाला जा सकता है अगर सर्कुलर 17 को बेस बनाए तो। और या तो फिर अगर हम जनरल प्रिंसिपल ऑफ लॉजिक पे जाए, जनरल प्रिंसिपल ऐसा भी हम बोल सकते हैं कि जीएसटी के अमाउंट पे हम कैसे टीडीएस काटे, क्योंकि जीएसटी तो हम जो कलेक्ट कर रहे हैं वो तो हमें पूरा गवर्नमेंट को दे देना है, तो हम किसी को क्यों परमिट करें कि वो हमको जीएसटी भी कम दे, उसमें से टीडीएस काटे, क्योंकि हमको तो जीएसटी पूरा गवर्नमेंट को दे देना है। तो इस लाइन पे अगर हम लॉजिक पे चले तो जवाब आएगा कि एक्सक्लूसिव मतलब जीएसटी बिना की जो अमाउंट होगी उसके ऊपर ये टीडीएस करना है। तो ये दोनों चीजें पॉसिबल है। तो अभी एक काम करना पड़ेगा कि भाई गवर्नमेंट को ही इसमें ज्यादा क्लैरिफिकेशन देना पड़ेगा। तो हम वेट करते हैं कि शायद एक दो दिन में कोई डिफिकल्टी रिमूव करने के लिए ऑर्डर पास कर दे, क्योंकि सेक्शंस में ऑलरेडी इसके लिए प्रोविजन रखी गई है, तो सीबीडीटी शायद ऐसा कोई ऑर्डर पास करेगी और इसमें क्लैरिफिकेशन आएगा, तो आप, आपके लिए मैं वो चीज़ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रखने का पूरा प्रयास करूंगा। तो आप दूसरी बार चार पाँच दिन के बाद भी ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आके चेक कर सकते हैं। अगर कोई अपडेट हुई तो मैं वहाँ यहाँ पे वो पोस्ट कर दूंगा। और बाकी आपके भाई अभी कोई कोई सवाल है तो मुझे इस वीडियो के कमेंट में आप पूछ सकते हैं, मैं पूरा प्रयत्न करूंगा उसका जवाब देने का। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा है तो इसको लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। और ऐसे ही हमारे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।